हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Market Support में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं bajaj housing finance के शेयर के बारे में। अगर आप देखोगे तो आपको लास्ट के समय में, मतलब आज मार्केट जब बंद होने वाला था, वैसे तो आज आपने मार्केट को देखा एक बेहतरीन तेजी में आ, मार्केट आपको देखने को मिला, ये तो हमने सबने देखा। लेकिन एक चीज और आपने देखी कि bajaj housing finance में तेजी जो देखने को मिली वो बेसिकली लास्ट में ही देखने को मिली। मार्केट बंद होने से थोड़ी देर पहले ही आपको जो है तेजी इसमें देखने को मिली, जो कि अपने आप में ठीक ठाक थी। लेकिन इस तेजी के साथ आपको देखने को मिला जिस तरीके की सिचुएशन, जिस तरीके की हालचाल आपको देखने को मिले वो बेहतरीन थे। उम्मीद है कि आने वाले दिनों में आपको एक बढ़िया तेजी जो है देखने को मिल सकती है, इस बात के चांसेस आपको दिखाई दे रहे हैं। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि आखिरकार किस तरीके की सिचुएशन इसमें आगे नजर आ सकती है, क्या हालात इसमें आगे हो सकते हैं कंप्लीटली। सबसे पहले आप देख पा रहे हैं bajaj housing finance limited का फ्रंट पेज। यहाँ आपको क्या दिखाई दे रहा है, एक सौ सैंतीस रुपए पचपन पैसे पर एक काउंटर जो है आज आपको क्लोज होता हुआ नजर आया। एंड बात अगर उतार चढ़ाव की करी जाए तो लगभग लगभग आपको यहाँ पर पौने दो परसेंट की तेजी आप कह सकते हो देखने को मिली। एक अच्छी तेजी है नो डाउट, एंड इस तरीके की तेजी की लोग उम्मीद कर रहे थे। हालांकि अच्छी तेजी से मतलब ये भी नहीं है कि कोई अनाप शनाप तेजी हो गई, अनाप शनाप तेजी नहीं है, लेकिन ठीक है, आ, खराब माहौल में जहाँ माहौल अभी आपको इतना खराब ही देखने को मिला था, आज मार्केट जब सही हुआ तो ये काउंटर भी एटलीस्ट थोड़ा सा सही होता हुआ देखने को मिला। तो ये सिचुएशन आपको जरूर यहाँ पर नजर आई है। अगर आप बीते कुछ दिनों में देखोगे यहाँ पर क्या रहे हैं हालात, तो बेसिकली ये काउंटर पिछले एक महीने में कोई कमाल नहीं करके दिखा पाया, ये तो आपने देखा है। एंड ओवरऑल रिटर्न यहाँ पर आपको लगभग सोलह सत्रह परसेंट के नेगेटिव ही देखने को मिले हैं। ठीक है, तो ये सिचुएशन इस काउंटर में आपको जरूर नजर आई है। अभी हल्की सी रिकवरी नजर आई थी, लेकिन वो भी मार्केट के जो आ, थोड़े मतलब खराब होते होते वो भी जा रही थी। लेकिन अभी अगर देखा जाए तो निचले स्तर से शेयर पांच परसेंट आप कह सकते हो बढ़ा है, मतलब अपना इसने जो लोएस्ट लेवल बनाया था वहां से पांच परसेंट ऊपर आया है। लेकिन इंपॉर्टेंट बात ये भी है कि इसने जो अपना हाईएस्ट बना रखा है वहां से सत्ताईस परसेंट नीचे भी है। तो इसे भी आपको जरूर देखना चाहिए कि ऊपरी स्तर से अच्छा खासा ये नीचे भी आपको ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। तो ये सिचुएशन फिलहाल इस काउंटर में आपको देखने को मिल रही है। आगे किस तरीके की रहेगी सिचुएशन ये डेफिनेटली देखने वाली बात है। इसी पर मेनली आप कह सकते हो कि आज के समय पर साला आ, सारा सवा, सवाल जवाब इसी पर ही हो रहा है। तो चलो देखते हैं कि क्या हो सकता है क्या नहीं हो सकता। लेकिन सबसे पहले और सबसे इंपॉर्टेंट जो खबर है वो है एएमएफआई की recategorisation. Hyundai BHFL poised for large cap entry says Nuvama. Nuvama ने जो रिपोर्ट यहाँ पर पब्लिश करी अपनी, इसने डेफिनेटली एक अच्छा माहौल यहाँ पर डेफिनेटली क्रिएट किया है, आप कह सकते हो। नुवामा ने कहा है कि ये काउंटर हुंडई हो गया, Bajaj housing finance हो गया, ये जो काउंटर्स हैं ये आपको आने वाले दिनों में लार्ज कैप की कैटेगरी में जाते हुए नजर आ सकते हैं, ये बात यहाँ पर दिखाई दे रही है। एंड इस बात के जो चांसेस हैं वो भी काफी ज्यादा हैं। उसके पीछे कारण दोस्तों क्या है? उसके पीछे कारण ये है कि इनकी मार्केट कैप देखोगे तो वो लार्ज कैप की जो मार्केट कैप होनी चाहिए एमएफआई के द्वारा उससे ऊपर हो चुकी है। एंड बात सिर्फ और सिर्फ मार्केट कैप नहीं होती है, और भी बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं बेसिकली। तो उन सब फैक्टर्स के अकॉर्डिंग अगर देखा जाए तो ये काउंटर लार्ज कैप में आने के लिए पूरी तरीके से तैयार है, ठीक है। तो अब ये लार्ज कैप में आएंगे, इस बात के चांसेस तो आपको दिखाई दे ही रहे हैं। तो जब ये लार्ज कैप में आएंगे तो आप कह सकते हो कि म्यूचुअल फंड्स की तरफ से जो म्यूचुअल फंड हाउसेस हैं, अलग-अलग mutual fund houses, specially large cap mutual fund, जो मतलब लार्ज कैप में जो फंड होते हैं बेसिकली उन्हें, उनका जो पैसा है, उनका जो पैसा है इन काउंटर्स में जो अब लार्ज कैप बनेंगे उनमें आता हुआ आपको देखने को मिलेगा। एंड अच्छा खासा पैसा आता है। अगर लार्ज कैप की बात करी जाए तो ये इनमें जो पैसा आता है वो comparatively small cap and micro cap के कंपैरिजन में ज्यादा आता है, अच्छा खासा आता है। तो इसलिए यहाँ पर जो चांसेस हैं बेहतरीन दिखाई दे रहे हैं। उम्मीद है कि यहाँ पर एक अच्छी खासी तेजी जो है देखने को मिले आने वाले दिनों में। अब तेजी होगी या नहीं होगी वो तो देखने वाली बात होगी, लेकिन हाँ इतना जरूर कहा जा सकता है कि अगर ये लार्ज कैप में शिफ्ट हो जाते हैं और पहली बार एंट्री होगी, ऐसा तो है नहीं कि कोई मिड कैप में से निकल कर आएगा या स्मॉल कैप में से निकल कर आएगा, ऐसा तो है नहीं, डायरेक्टली ये लार्ज कैप में ही आएंगे। तो अगर ये लार्ज कैप में आ जाते हैं बेसिकली तो आप ये मान के चलिए कि इनमें एक बेहतरीन तेजी की आप उम्मीद जो है करके चल सकते हैं, क्योंकि खरीदारी अच्छा खासा आएगा। इनफ्लो अगर देखा जाए तो वो अच्छी खासी आपको यहाँ पर आ, आता हुआ देखने को मिलेगा। तो ये बात है, ठीक है। तो ये बात तो हो गई दो, आ, दोस्तों इस पर्टिकुलर मतलब इस खबर के बारे में। मैं आपके सामने रख रहा हूँ एक बार डेटा भी। डेटा अगर आप देखोगे तो आज मैं वॉल्यूम ही दिखाऊंगा डायरेक्टली आपको। वॉल्यूम देखो आप, यहाँ पर आपको क्या दिखाई दे रहा है कि एक करोड़ चौदह लाख शेयर जो हैं ट्रेड होते हुए नजर आए हैं आज bajaj housing finance में। हालांकि आज मार्केट इतना ज्यादा तेज था कि इस तेजी के मार्केट में, इस तेजी के माहौल में बहुत सारे शेयर्स पर लोगों की नजर बनी हुई थी। वहीं अगर इस काउंटर को भी अगर आप देखते तो यहाँ पर जो मतलब वॉल्यूम वगैरह देखने को मिला वो भी अच्छा खासा ही है। हालांकि इतना भी नहीं है कि हम इस वॉल्यूम को लेकर बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हो जाएं, ऐसा तो नहीं है, ये तो हमने सबने देखा है। लेकिन इतना ज़रूर आप यहाँ पर देख रहे हैं कि किस तरीके की सिचुएशन यहाँ पर आपको नजर आई, एक ठीक ठाक सा वॉल्यूम हुआ है। अगर हम बीएसई को भी देखें तो 19-20 लाख का, तो लगभग आप ये मान के चलिए कि एक करोड़ तीस लाख शेयर्स, डेढ़ लाख के करीब आ, ये वॉल्यूम जो है आपको देखने को आज के समय पर मिला है, ठीक है।
अब बात यह जाती है कि आगे इसमें हो क्या सकता है। चार्ट पर मैं आपको चीज़ें दिखाऊंगा, एनएसई पर चलूंगा, बीएसई का चार्ट नहीं खोलूंगा। ये है एनएसई का चार्ट बेसिकली। एंड अब आप यहाँ पर देखिए, हम इसे जो जज कर रहे हैं फिलहाल किस पर, आरएसआई तो 44 के आसपास है। हम देखेंगे मूविंग एवरेजेस के हिसाब से कि क्या यहाँ पर स्ट्रेंथ आना स्टार्ट हुई है थोड़ी बहुत। तो मूविंग एवरेजेस में सबसे पहले भी इसी दिन देखा जाएगा, क्योंकि यहाँ पर अगर आप देखोगे आज तो एग्जैक्टली, एग्जैक्टली 20 SMA मतलब 20 डेज सिंपल मूविंग एवरेज पर ये काउंटर जो है आज क्लोज हुआ है। एग्जैक्टली अगर आप देखो, मतलब ये तो बात पक्की है कि जो आज की क्लोजिंग है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल पर हुई है। यहाँ से अगर थोड़ी भी तेजी हो जाती, हल्का फुल्का भी, हाँ, दो एक रुपया दो रुपया भी ऊपर निकल जाता तो चांसेस ये बनते कि एक मजबूती आती शॉर्ट टर्म में। नीचे आता तो ऐसा लगता है कि आ, मतलब रेजिस्टेंस आ रहा है, लेकिन अभी इन लेवल पर हम ना रेजिस्टेंस कह सकते हैं ना ही। अगर कल तेजी हो गई और इसके ऊपर टिक गया तो हाँ, ये अच्छी बात यहाँ पर जरूर देखने को मिल जाएगा। ठीक है, 50 दिन का मूविंग एवरेज मैं आपके सामने रखूं, मुझे नहीं लगता अभी बन पाया होगा। हाँ, 50 दिन का मूविंग एवरेज अभी आया नहीं, क्योंकि इतनी तो कैंडल हुई नहीं है। ठीक है, लेकिन 20 दिन के हिसाब से शेयर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट लेवल पर आ गया है। अब आने वाले ये दिन हैं इसके लिए इसलिए अच्छे हो सकते हैं क्योंकि बड़ी खरीदारी हो सकता है आपको यहाँ पर देखने को मिले। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद है वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करना, चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करना, जाते जाते बेल आइकन दबाना जिससे कि जब भी मैं कोई नई वीडियो डालूँ आपके पास नोटिफिकेशन सबसे पहले आ जाए। एंड दोस्तों, वीडियो सिर्फ और सिर्फ एजुकेशन इन्फॉर्मेशन पर्पज है, तो इसे किसी भी तरीके की बाइंग सेलिंग के रिकमेंडेशन के तौर पर बिल्कुल ना देखें। Thank you.